ओडिशा का इतिहास। ओडिशा, जिसे पहले ओडिशा के नाम से जाना जाता था, भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक राज्य है। इसका इतिहास समृद्ध और विविध है, जो हजारों वर्षों से विकसित हुआ है। प्राचीन काल। कलिंग। ओडिशा का प्राचीन नाम कलिंग था। मौर्य साम्राज्य। सम्राट अशोक ने तीन शताब्दी ईसा पूर्व में कलिंग पर विजय प्राप्त की। गुप्त साम्राज्य। चार शताब्दी ईस्वी में गुप्त साम्राज्य के दौरान ओडिशा एक महत्वपूर्ण कला और संस्कृति केंद्र बन गया। मध्यकाल। भौमकर वंश। आठवीं से दसवीं शताब्दी तक ओडिशा पर भौमकर वंश का शासन था। सोमवंशी। दसवीं से बारहवीं शताब्दी तक सोमवंशी राजाओं ने ओडिशा पर शासन किया। गंगवंशी। बारहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी तक गंगवंशी राजाओं ने ओडिशा पर शासन किया। सूर्यवंशी। पंद्रहवीं से सोलहवीं शताब्दी तक सूर्यवंशी राजाओं ने ओडिशा पर शासन किया। गजपति साम्राज्य। पंद्रहवीं शताब्दी में कपिलेंद्र देव ने गजपति साम्राज्य की स्थापना की, जो ओडिशा के इतिहास का स्वर्ण युग था। आधुनिक काल। ब्रिटिश शासन। अठारहवीं शताब्दी में ओडिशा ब्रिटिश शासन के अधीन आ गया। स्वतंत्रता। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के बाद ओडिशा भारत का एक राज्य बन गया। आज आज ओडिशा भारत के सबसे विकसित राज्यों में से एक है। ओडिशा की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं। कला और संस्कृति। ओडिशा अपनी समृद्ध कला और संस्कृति के लिए जाना जाता है। मंदिर। ओडिशा में कई प्राचीन मंदिर हैं, जिनमें कोणार्क सूर्य मंदिर, जगन्नाथ मंदिर पुरी और लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर शामिल है। नृत्य। ओडिशा ओडिसी नृत्य के लिए प्रसिद्ध है। भाषा। ओडिशा की आधिकारिक भाषा ओडिया है। ओडिशा का इतिहास एक लंबी और समृद्ध कहानी है। ये कला, संस्कृति, वास्तुकला और साहित्य का खजाना है। यहाँ कुछ अतिरिक्त जानकारी दी गई है। ओडिशा का क्षेत्रफल एक सौ पचपन सात सौ सात वर्ग किलोमीटर है। ओडिशा की जनसंख्या चार दशमलव एक नौ करोड़ है। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है। ओडिशा के मुख्यमंत्री और उनके दल। ओडिशा में उन्नीस सौ छियालीस से अब तक चौदह मुख्यमंत्री हो चुके हैं। हरे कृष्ण महताब, कांग्रेस, उन्नीस सौ छियालीस माइनस एक हजार नौ सौ पचास। नबा कृष्ण चौधरी, कांग्रेस, उन्नीस सौ पचास माइनस एक हजार नौ सौ इक्यावन। बिजू पटनायक, कांग्रेस, उन्नीस सौ इक्यावन माइनस एक हजार नौ सौ बावन। नबा कृष्ण चौधरी, कांग्रेस, उन्नीस सौ बावन माइनस एक हजार नौ सौ छप्पन। बिजू पटनायक, गणतंत्र परिषद, उन्नीस सौ छप्पन माइनस एक हजार नौ सौ इकसठ। रामचंद्र दीवान, कांग्रेस, उन्नीस सौ इकसठ माइनस एक हजार नौ सौ तिरसठ। बीरेन मित्र, कांग्रेस, उन्नीस सौ तिरसठ माइनस एक हजार नौ सौ पैंसठ। सच्चिदानंद नंद, कांग्रेस, उन्नीस सौ पैंसठ माइनस एक हजार नौ सौ इकहत्तर। बिजू पटनायक, उड़ीसा जनता दल, उन्नीस सौ इकहत्तर माइनस एक हजार नौ सौ बहत्तर। नंदिनी सतपथी, कांग्रेस, उन्नीस सौ बहत्तर माइनस एक हजार नौ सौ चौहत्तर। Banamali Patnaik, Congress, उन्नीस सौ चौहत्तर माइनस एक हजार नौ सौ सतहत्तर। Nilamani Routray, Janata party, 1977 minus एक हजार नौ सौ अस्सी।
जानकी बल्लभ पटनायक, कांग्रेस 1980-1989। बीजू पटनायक, बीजू जनता दल 1990-1995। जेबी पटनायक, बीजू जनता दल उन्नीस सौ पचानवे माइनस दो हजार। नवीन पटनायक, बीजू जनता दल 2000, वर्तमान। नवीन पटनायक 2000 से ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं। वे बीजू जनता दल बीजेडी के संस्थापक और अध्यक्ष हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Technical Achievement को सब्सक्राइब करके आप हमारे आने वाले वीडियो को भी देख सकेंगे।